नमस्कार, आप देख रहे हैं city TV 24 news channel और मैं हूं आपके साथ सना हुसैन। ईकरा इण्डियन गैस एजेंसी से दो लाख सैंतीस हजार रुपए की लूट घटना को अंजाम देने वाला अपराधी झूठा इलाज करा रहा है। प्रशासन को गुमराह करने के लिए जयप्रकाश पांडे और चंकी पांडे मंझौलिया थाना में हुआ एफआईआर दर्ज। अपराधियों को बचना अब होगा मुश्किल। इस केस के आईओ विनोद कुमार सिंह ने कहा है कि गुंडागर्दी नहीं चलेगी। जो अपराधी हैं चंकी पांडे, उसका तस्वीर आप देख सकते हैं इस खबर में। कैसे अपराधियों ने निशाना बनाया ईकरा इण्डियन गैस एजेंसी के मालिक को लूटे दो लाख सैंतीस हजार रुपए। बेतिया पश्चिमी चंपारण के मंझौलिया थाना अंतर्गत ईकरा इण्डियन गैस एजेंसी से दो लाख सैंतीस हजार रुपए का लूट की एक घटना घटी है। वहीं मंझौलिया थाना में मुजाहिद अंसारी के द्वारा एफआईआर दर्ज करवाया गया था। मंझौलिया थाना कांड संख्या चौंतीस दिनांक तेरह एक दो हजार बाईस केस नंबर एक सौ सैंतालीस, एक सौ इकतालीस, अड़तालीस, एक सौ उनचास, तीन सौ तेईस बटे तीन सौ चौबीस, तीन सौ चौरासी, तीन सौ उनहत्तर, पाँच सौ चार, पाँच सौ छः, चार सौ अड़तालीस दर्ज किया गया है। वहीं मंझौलिया थाना की तरफ से कार्रवाई की जा रही है। इस केस के आईओ विनोद कुमार सिंह जांच पड़ताल में जुट गए हैं। वहीं मुजाहिद अंसारी ने बताया कि मैं दिनांक तेरह एक दो हज़ार बाईस को सुबह दस बजे गैस गोदाम से बैंक जाने के लिए बैंक का बाउचर बना रहे थे। उसी क्रम में जयप्रकाश पांडे एवं चंकी पांडे और इन दोनों के साथ अन्य व्यक्ति अचानक गैस एजेंसी में पहुंच गए और मेरे ऊपर कट्टा चाकू दिखाकर बोला, लो कि अभी तुम्हारे पास जितना भी पैसा है वो सब दे दो, वरना हम लोग जान से मार देंगे। मेरे पास बैंक ले जाने के लिए रखा गया पैसा दो लाख सैंतीस हजार रुपये इन अपराधियों के द्वारा ले लिया गया। साथ ही मेरे गले का एक सोना का चैन जो पचास हजार का था वो भी छिन गया है। वहीं लूट का अंजाम देने वाला अपराधी जयप्रकाश पांडे उम्र चालीस वर्ष, साथ में आए हुए उसका भतीजा चंकी पांडे उम्र छब्बीस वर्ष जो समिति में जीता है। इन दोनों ने इस घटना को अन्य कुछ अपराधियों के साथ मिलकर अंजाम दिया और प्रशासन की आंखों में धूल झोंकते हुए अपराधी घटना को अंजाम देकर खुद अस्पताल में भर्ती हो गए हैं। लूट का अंजाम देने वाला अपराधी चंकी पांडे इसके पहले कई बार जेल भी जा चुका है। एक तरफ रंगदारी, दूसरी तरफ सीना जोरी वाला बात सामने आ रही है।